हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class eleventh POLITICAL SCIENCE chapter seventh जो है, जिसका नाम है FEDERALISM। आज हम लोग उसका नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम लोग INTER STATE CONFLICTS के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो जैसा कि यहाँ पर बताया गया है कि स्टेट्स जो हैं वो क्या करती रहती हैं, लड़ती रहती हैं, फाइट करती रहती हैं। और कई बार तो उनका ये मोटिव होता है कि हाँ हमें क्या मिलनी चाहिए, ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए। जैसे जम्मू एंड कश्मीर में चल रहा था एक सीन, कश्मीरीज जो थे, कश्मीर का ये मुद्दा था कि मतलब हमें ज़्यादा ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए। देन अब वो किसके साथ फ़ाइट करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ फ़ाइट करते हैं। जो भी इश्यूज़ होते हैं लाइक कि हाँ रेवेन्यू रिसोर्सेज जो हैं वो हमें ज़्यादा मिलने चाहिए, और जैसे डिस्प्यूट्स हो गए टू स्टेट्स के बीच में और दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स के बीच में भी डिस्प्यूट्स जो हैं वो हो सकते हैं। द नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है जुडिशरी, जिसका मेन काम ही यही होता है to solve all the disputes that are that are prevailing in society, या फिर एक स्टेट पर्टिकुलरली जिसमें वो मतलब, प्रिवेल कर रहे होते हैं, उन डिस्प्यूट्स को सेटल करना ऑन लीगल लाइंस, मतलब कि कानूनी तौर पे किसी भी मुद्दे को सुलझाना जो था वो किसका काम है, वो जुडिशरी का काम है। और अगर हम लोग बात करें इन्हीं लीगल जुरिस्डिक्शंस की, तो कहीं ना कहीं ये जो डिस्प्यूट्स हैं वो रियलिटी में सॉर्ट आउट नहीं होते हैं लीगली, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें कुछ पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस की, तो उसमें ये बताया गया है कि जो बेस्ट वे है मतलब डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करने का, वो सिर्फ़ और सिर्फ निगोसिएशंस हैं और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है। अगर आप लोग किसी के साथ प्रेम पूर्वक वार्तालाप करते हो या फिर म्यूचुअली अंडरस्टैंड करते हो, तो आप लोग क्या कर सकते हो, किसी भी डिस्प्यूट को ईज़िली रिजॉल्व कर सकते हो। अब नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है ब्रॉडली टू टाइप्स बताई गई हैं डिस्प्यूट्स की, जो कि मोस्टली देखने को मिलती हैं। एक बताया गया है बॉर्डर डिस्प्यूट और दूसरा बताया गया है वाटर शेयरिंग डिस्प्यूट, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कुछ स्टेट्स जो हैं वो ये क्लेम करती हैं कि हमारी टेरिटरी जो है हमारे नेबरिंग के साथ मतलब जुड़ती है और हमें क्या करना है उसके साथ मोस्टली उनके रिसोर्सेज जो हैं वो शेयर हो जाते हैं, जिसकी वजह से बॉर्डर डिस्प्यूट जो है वो दो स्टेट्स के बीच में स्टार्ट हो जाते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पर जो इशू बताया गया है वो कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है, महाराष्ट्र और कर्नाटका, जो कि एक मेजर सिटी के लिए उन दोनों के बीच में डिस्प्यूट चलता है, वो है बेलगाम, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है मणिपुर नागालैंड के बीच में भी सेम केस है, उनमें भी यही बॉर्डर डिस्प्यूट चलता है। और हरियाणा और साथ में जो पंजाब स्टेट है, वहाँ पर भी ये डिस्प्यूट जो है, बॉर्डर डिस्प्यूट जो है वो देखने को मिलता है। मतलब कि वो अपने एरियाज़ को एक्सपैंड करने की कोशिश करते हैं और चाइ सॉरी पंजाब और हरियाणा के बीच का जो डिस्प्यूट था, वो ये था कि उनका डिस्प्यूट कैपिटल सिटी जो कि चंडीगढ़ है, उससे रिलेटेड था। चाइन सॉरी हरियाणा जो था वो चाहता था कि चंडीगढ़ मेरे कंट्रोल में हो, मेरे साथ जुड़े, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा टूरिस्ट जो हैं वो आते हैं। इसे इकोनॉमिकली वेल ऑफ जो है वो हरियाणा का भी हो सकता है और पंजाब का ये मानना है कि चंडीगढ़ जो है वो पंजाब के साथ होना चाहिए ताकि उसको भी इकोनॉमिकली स्टेबिलिटी प्रोवाइड हो जाए, है ना। तो और उसके बाद ये जो सिटी है आज के टाइम पर मतलब इसको क्या कर दिया गया है, कहीं ना कहीं यूटी में कन्वर्ट कर दिया गया, मतलब डायरेक्ट सेंटर कंट्रोल में इसको जोड़ दिया गया है। और 1985 में जब प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी थे तो वो एक ऐसी अंडरस्टैंडिंग में पहुँचे थे, वो एक इस तरह का डिसीजन लिया था कि पंजाब जो है वो कहीं ना कहीं चंडीगढ़ को कंट्रोल कर सकता है। और आज मतलब पंजाब को सॉरी चंडीगढ़ को किसको सौंप दिया गया था, पंजाब को, लेकिन वो आज के टाइम पर ऐसा नहीं हो रहा है। तो नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट कंसेप्शन क्या बता रही है कि जो बॉर्डर डिस्प्यूट थे वो तो हम लोगों को पता चल गया, लेकिन अब एक और ऐसा डिस्प्यूट है जो पानी को लेकर है, रिवर वाटर शेयरिंग को लेकर है। तो जैसा कि ये बहुत ही सीरियस काज है, सीरियस रीज़न भी हम लोग बोल सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट काज करता है। बहुत ज़्यादा वाटर जो है वो हर एक चीज़ की नेसेसिटी है, चाहे वो क्रॉप्स हों, ह्यूमन बींग्स हों, एनिमल्स हों, ठीक है, हर एक चीज़ के लिए ये नेसेसरी है। देन उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि ये जो प्रॉब्लम है वो रिलेट करती है ड्रिंकिंग वाटर, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के साथ कंसर्न है। कुछ स्टेट्स जो वाटर, रिवर वाटर को मतलब शेयर करने के लिए या फिर हम लोग बोल सकते हैं अलग-अलग तरह के मतलब डिस्प्यूट्स काज होते हैं। जैसे यहाँ पर आप लोगों ने सुना होगा कावेरी रिवर डिस्प्यूट के बारे में, तो बताया गया है कि ये मेजर इशू है किस किस के बीच में, तमिलनाडु और कर्नाटका स्टेट के बीच में। दोनों स्टेट्स के जो फार्मर्स हैं उनका ये मानना है कि हम लोगों को पूरी तरह से कावे, कावेरी रिवर पर ही डिपेंड रहना पड़ता है फॉर दियर, हम लोग बोल सकते हैं एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के लिए और इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए भी हम लोग ये बोल सकते हैं। द नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है ये जो रिवर वाटर है वो ट्रिब्यूनल है, मतलब ट्रिब्यूनल सेटल किया गया इस वाटर डिस्प्यूट को। देन उसके बाद यहाँ पर बताया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस ये केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट तक, ये जो डिस्प्यूट है सुप्रीम कोर्ट तक पहुँच चुका है, जिसमें उनने ये सेम मतलब उनका यही है कि वाटर जो है वो इक्वली सभी स्टेट्स को मिलना चाहिए। द नेक्स्ट केस क्या बताया गया है यहाँ पर कि गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र जो हैं उनमें भी वाटर रिवर को लेकर, मतलब क्या रिवर वाटर को लेकर, शेयरिंग को लेकर क्या चल रही है, बैटलिंग चल रही है, मतलब लड़ाई झगड़ा चल रहा है। और वो रिवर कौन सा है, नर्मदा रिवर है, जो कि मेजर रिसोर्स है जिससे कि वो इरिगेशन कर सकते हैं इंडस्ट्रीज़ के लिए और अदर पर्पसेस के लिए उसको यूज़ करते हैं। देन अब हम लोगों को इन डिस्प्यूट्स को सॉल्व करना विद द हेल्प ऑफ मतलब पेशेंस है ना, और कॉपरेशन जो है वो बहुत ही मस्ट है। अगर हम दो सभी स्टेट्स जो हैं वो कॉपरेट करें कि हाँ हम लोग एक ही नेशन से बिलोंग करते हैं, सो जो रिसोर्सेज हैं हमारे नेशन में उनको हम लोग इक्वली यूज़ कर सकते हैं। So it's the end of this video. Thanks for listening and may God bless you all.